जो गुर्मुख पगत मन लावैराम विहागडा महला चोथा हूँ बले हारी तिन को मेरी जिन्दुडिये जिन हर हर नाम अधारो राम हूँ बले हारी तिन को मेरी जिन्दुडिये जिन हर हर नाम अधारो राम गुर्शत गुर्श नाम देडाया मेरी जिन्दुडिये बिक पहो जल तारन हारो राम जिन एक मन हरते आया मेरी जिन्दुडिये तिन संत जना जैकारो राम नानक हर जप सुख पाया मेरी जिन्दुडिये सब दूख निवारन हारो राम सारस्णा तन तन है मेरी जिन्दुडिये गुन गावे हर प्रव के रे राम ते स्रवन पहे शोबनीक हैं मेरी जिन्दुडिये हर कीर्टन सुन हैं हर तेरे राम सो सी सपला पवित्र पावन हैं मेरी जिन्दुडिये जो जाए लगए गुरु पैरे राम गुरु विट्ट हो नानक वारे आ मेरी जिन्दुडिये जिन्दुडिये हर हर नाम चितेरे राम गुरु विट्ट हो नानक वारे आ मेरी जिन्दुडिये जिन्धर हर नाम चितेरे राम सत्कौन दी साजी निवाजी साथ संग जी हो प्यार नाल सत्कौन दी बख्षी होई फते दी साज पाने जी वाहे गुरु जी का खल्सा वाहे गुरु जी की फते आज दा पवितर हुकम नामा सत्कौन दी अपार किरपा सत्का सच खंची हम अंदर साथ तो बख्षश कीता है प्यार नाल पहला पंजाबी बाद विच अंग्रेजी विच विचार सेवन करना जी So we're going to cover the translation of the हुकम नामा in पंजाबी for first 10 minutes and then switch on to the English Stay tuned So आज दा पवितर हुकम नामा सत्कौन ने फिर्मान कीता है प्यार अकाल प्रक्वाई को ने जिनने सारी सिस्टी साजी है सिस्टी दे विच्चों जो उत्तरती है ते अकाश है ते पताल वो सारे ही वाहिग दा नाम ते उन देने हुकम नाम ने दे चोथे पते विच गुरु मार्ज फरमादे ने तर्त पाताल अकाश है मेरी जिन्दडी है सब हर हर नाम ते आवे राम बिना साजा तों बिना जोडी तों बिना वाजे तों तर्ती अकाश ते पताल सब ते नाम ते उन देने पौन पानी बैसंत्रो मेरी जिन्दडी है नित हर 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 जस गावे राम फिर तर्ती दी गाल चड़ो जड़ा पानी है हवा आए ते आग गाए मेरी जिन्दडे ओवी वही गुदा जस गौन्दे ने कदी गौन्दे सुनेया नी पर गौन्दे ने हवा साड़े आलेदवाले है सासंग जी वही गुदा जस गौन्दी पीया पर सानू सुन्दा ने पाणी जो है वाहिगुदा जस कहुंदा पर सानू सुन्दा ही ने तरती वाहिगुदा नाम जप दी है वो भी सानू स्रवन ने हुंदा इदा मतलब जो रुहानी कान हन श्रवन हन उसाडे खले खुले ने माराज फिर होर अगे विस्तार पुर्वक दस्ते ने वान त्रेन सब अकार है मेरी जिंदरी मुख हर हर नाम ते आवे रहा हूं वान पाव जंगल जंगल ते विच त्रेन त्रेन दा पाव तीले पाव बूटे उना दिया टैनिया मेरी जिंदे अवी अपने मुतों वाहे गूता नाम जब दे परसा नो सुन्दा नी ओ जब दे नानक ते हर हर नानक ते हर दर पैनाया मेरी जिंदडीए जो गुर्मुख पगत मन लावे राम जिसत्रह सारी स्रिश्टी उस वाहे गूता नाम जब दिया है ऐसे तरह जिड़े गुर्मुक ने वो सचे पगत मन के पगत दा पाव जुड जाना बिरती एक प्रमेशनल जुड जानी पगत वो मन लाके उस वाहिगुदा नाम जपदे ने ते उना नू वाहिगुदे दारते पेनाया जानदा पेनाया मींज इदा पावाए उना नू सनमान मिलदा उना दे मुख उजले उन्दे ने गुरु माराज हुकमना मेरे शुरुआत कर दे हन हों बलेहारी तिन कों मेरी जिंदडी है जिन हर हर नाम अधारो राम मैं बलेहार जाना उना ते जिना ने उस प्रमेशर दे नाम नू अपने जीवन दा अधार बनाया गुर सत्गुर नाम देडाया मेरी जिंदडी है बिक पोजल तारन हारो राम मेरी जिंदे गुरु ने उस सत्गुरु दा नाम मेरे हिर्दे विचे पका कर देता देडा देता ओदी बरकत मैं होन बिक पोजल तारन हारो राम नाम दे राही मैं जड़ा पावु सागर है दुनिया दा समुन्दर है उदेच पानी केड़ा सासंग जी बिक जैर दा जैर दा पानी पड़ेया सारे जगद देविच पर प्रमेशर दा नाम सहाएक होंदा ऐस पावसागर तो तरन तो जिन एक मान हरते आया मेरी जिन्दिए तिन संत जना जैकारो राम जिना ने एक मन होके उस प्रमेशर दा नाम जपया हर ते आया ते आया दा पाव हुंदा साथ संगर जी ते आंदे विच रखना साड़े ते आंदे विच बहुत विचार ने पर जदो उस सारे विचार पर मेशर दे ते ते आंदे विच तबदील हो यानगे ते मारे जिन्दिए ने एहो जे संत जनांदा मैं जेकार करदां शाबाश ने ओ तानने ओ ऐह हो जे संत नानक हर जब सुख पाया मेरी जिंदडिये सब दूख निवारन हारो राम मेरी जिंदे जिनाने वाह गुदा नाम जपया उनानू सुख दी प्राप्ति होई है उना दे सारे दुखादा निवारन हो यंदा अकाल प्रकवाईगों ने बहुत संदर देहे बक्षी है साथ संग जी गुरु माराज प्रेजना बक्षिश कर देने सार रशना तानतान है मेरी जिंदडिये गुन गावै हर प्रभ के रे राम ख्याल रखे हो 55 कंटेंदे विच रशना की की बोल दीए सारे दुन्यावी विचार दुन्यावी गला बातना छड़की माराज केंदे उस परमेशर दे गुन गाव ओ रशना तान है जेडि उस परमेशर दे गुन गों दीए फिर साथ संग जी कनादा की काम है महराज प्रमान देने तेश रवन पले शोब नीक है मेरी जिंदड़ी है हर कीरतन सुना है हर तेरे राम तेरा जड़ा कीरतन सुन देरे मेरे मालका ओ कानमी बहुत तानने है बहुत तानने सो सीस पला पवित्र पावन है मेरी जिंदड़ी है जो जाए लगा है गुर पैरे राम सासंग जी ओ सीस पला मुबारक जोग है चेड़ा गुरू दे चरना ते टैप है पाव गुरू दा हुकम मननननु त्यार होजे जय कोई मुभ़ो वाहिगरू वाहिगरू जपगदा राम राम जपगदा पर गुरू दा हुकम नहीं मनननु भी ज़ी सासंग जी सिम्रन पूरण नहीं हुए सफल नहीं होएगा जेड़ा इंसान दुज्या ने नाल नफ्र करदा अपने आपनू दुज्या तो पड़ा मन्दा साथ संगर जी पावे चवी केंटे वाहिगरू वाहिगरू करदा रहे कदी परवान नी होएगा साथ संगर जी अते आस्ते वीच बहुत उदार नाने पाई बुद्धू ते पाई कमलिया पाई बुद्धू ने अपने कारदे विच गुरू अरजन दे माराज दे चर्ण पवाए ते पाई कमलिया ने क्या तू मेरे कार नहीं आउना साथ संगर जी अरदास कराई गुरू अरजन दे माराज तो ते मेरा पथा जेड़ा पठेधा बिजनस सफल होए मैं इता बना बना बेचां ते पाई कमलिया ने बचन करते बारों पाई मैं ते गुरूदे वास्ते तरे कार आउना सी तू मिनू मना करता क्योंकि तू मेरे ना नफरत करता तू कच्चा तू गुरू दा हुकम नहीं मनदा तेरी या इटा हुई कच्छी नहीं रहनी है साथ संगजी कदी इटा पकिया ही नहीं खेर तो अनू इत्यास दा पता गुर विटो नानक वारिया मेरी जिन्ड़ी ये जिन हर हर नाम चितेरे राम मैं अपने गुरू विटों गुरू तो कुर्बान जाना जिन्ने मनू अत्यास दी बक्षश कीती है बानी दी बक्षश कीती है साथ संगजी सारी दुनिया हुमे दी अग नफरत दी अग काम करोद लो मोह हंकार दी अग दी शर दी बल दी पही है पर मेरे गुरू ने मैंनों सोजी बक्ष के बचा लिया पावसागर तो पार उतार देता है साथ संगजी गुरू माराज किर्पाकरन बाकी दा समा प्यार देनाल अंग्रे जी देव चार समून करना जी तोड़ देटाव साथ कंट शियुक्राण के बालच सब्सक्षन के बालच चार व्रामदाश दी और साथ हमदाश चाहाथ कंपोजिश्ण पार्ट आ धर लिए निद्युक्राण के लुगि इस अगून अंग्रोश्वसच्ट दाथ बटेसे आन जी वार देव ताउन In today's Hukum Namah Guru Mahāj, और महीं है रवेले कि अधार है रवेला गवेला था च्रेएंट इस क्रेएंटाइन ए्वेरा श्रेएंट अर्वेस्टी ज्यूड़ है। they are all meditating upon God. Today's Hukam Nama has four parts, but I am going to touch on the fourth part first, to make it very clear. What is meditation? What is chanting of Vaheguru's name? How to do Naam Japana? There are a lot of questions asked, how to meditate. Meditation has one meaning, that you are focused on one God, nothing else. There is only one God on your mind. Guru Mahaj gives the example of Earth. तर्थ, तर्थ, पाताल, आकाश हैं मेरी जिन्डड़िये, सब हर हर नाम ते आवेराम. तर्थ means Earth, पाताल means the underground, आकाश means sky. जिन्ड़िये means my soul. Oh my soul, oh my mind, listen. Look at God's beautiful creation. How in this creation, Earth, the underground, the underworld, the sky, everyone and everything is meditating upon God's name. Even पान, पानी, बैसंत्रो मेरी जिन्ड़िये, नित, हर हर, हर जास गामेराम. Even the पान, पान means air, पानी, the water, बैसंत्रो, the fire, O my soul, even they are singing praises of Almighty God. जास गावेराम, जास means to praise, गावेराम means to sing. Amazing. We don't hear that. We don't hear water, fire and air singing God's praises. Because we don't have those spiritual years. We don't have ability to listen to the meditation the Earth is doing. Guru Maharaj further explains, वान तर्ण सब अकार है मेरी जिन्द़िये. सब means all, अकार means all the creation. वान means forest, तर्ण means plants. All the plants in the forest, even though everything in the अकार, in the creation, O my soul, with their mouth, they remember God. They praise God. Now, what is the secret? We don't hear earth singing. We don't hear plant singing. First reason, we don't have the ears. The second reason, नाम जापना, and the meditation means, you submit yourself to one creator. You just serve one creator. That is the fruit of meditation. And secondly, you see one creator in everyone, in that you don't hate anyone. You love all. You are humble. You can see God's creation as a game, as a play. That is, fruit of meditation. एक द्रिष्ट कर संसर जाना है, जोगी काया सोई. Guru Nanak Dev Ji Maharaj says to jogis, who used to meditate for hundreds and hundreds of years, Guru Nanak Dev Ji said, that jogi, you have made your own sect, your own jatha, and you are proud of your own jatha, your own religion, your own path. There is no way you can liberate. until you see and look upon everyone as God's creation. As you see yourself part of the creation, you are not high, no one is low. हम नही चंगे, बुरा नही कोई, प्रन्वत नानक तारैसोई. Beautiful message. And it is eye-opener. Satsangha Ji, many times, we feel, and we think, we are better than others. But if we have that feeling, there is no chance of liberation. People dream about finding a place in heaven. There is no place in heaven if there is arrogance. हुमे नावे नाल विरोध हैं, दोई ना बसे एक ठाएं. Message is so clear. So, how earth is meditating upon God's name? Meditation means to be focused on one. To submit to one. So, earth has submitted itself to God's will. Earth completes one revolution around its axis in 24 hours. That is God's will and earth obeys that. there is a will of God for earth to go around the sun in 365 days approximately. We know there is a leap year because it's not exactly 365 days. So, every fourth year is a leap year. Where you have 29 days in February. Otherwise, in February, you have 28 days. So, earth is bound to God's will. That's how earth meditates. Water is bound to God's will. And that's how physics is based on. If you look at the property of air, they are fixed. Earth, the air, don't change their nature, their behavior. they follow God's command. You can look at the property tables for different materials, different metals. They are well defined. And that is God's will, God's name. So, now, if we have understood that, now we can look at the next pangti. What is the message for me today? We need to think about I need to be Gurmukh. Guru's hukam, Guru's will is God's will. I have to submit myself to my Guru. I need to be a Gurmukh. So, my Mukh, my face is towards the Guru. I am ready to receive the order from my Guru. So, by being Gurmukh, I become the Pagat of Vaheguru, devotee of God. and Gurunayi Dev Ji Maharaj gives the guarantee. Nanak te har dar pehnaaya meri jindriye. O my soul, then you will receive the honor at God's court. Dar means darwaja, the gate. When you enter the palace of God, you will be honored. That was the fourth part of the Hukum Nama. Now, what we have understood is if you submit to God, if you follow God's command, you are meditating upon God. Now, those who have made God's name as their path in in their life, I'm sacrifice to them. They are blessed people. O my soul, Guru Satgur Naam Naam they are only few rare people. But when you have faith in God, God is trustworthy. God is going to bless you with the happiness in your life. You can trust God. So, Guru Mahaj means that if you trust God with Guru's wisdom, you will have God's name planted in your mind. Guru Satguru Naam Ddaya Meri Jindhati. Ddaya means to be planted. God's name becomes part of you. God becomes part of you. Then you will swim across Bik Paujal. Bik means poison, means the ocean of fear. People are scared. People are living under fear. There is uncertainty in life. From the relationship there is a financial uncertainty. People live under fear. But all the fears will depart if you submit yourself to God. Jin Ik mana har my life beautiful. Those who meditate upon God single mindedly. There is nothing else in their mind. Then they are true saints of God. And I hail them. I praise them. God God proclaims this way if you meditate upon God's name you will receive the eternal peace O my soul all your miseries will leave you. Appreciate your body. We don't understand why God has given us tongue. Today Guru Maharaj reveals to us the purpose of tongue. Purpose of tongue is to praise God. means virtues. That tongue is so blessed is being used for good purpose. That tongue sings God's praises. Then comes ears. Why God has put ears on the body. Guru Maharaj reveals Shravan means ears. Shravan means praise worthy. Honorable. Those ears are honorable. Praise worthy. Who listen to the Kirtan of Almighty God. beautiful. Guru Teh Bada Maharaj reveals to focus your mind you have to chant with your tongue. With your tongue praise God and listen to the praises of God what you have just said or chanted with your ears. Complete the cycle. If you follow this practice that you listen to the praises of God what you have chanted with your ears you will never fall in the hands of death. You will become eternal. So shri shupal a pavitra pavad hai meri jindad diya jo jaye lagaya guru pehre raam that head is so blessed which falls at the feet of the guru like panji pehre saas sangha ji they offered their head to guru govind singh ji maharaj their head is blessed gurvittah nanak waria meri jinddiya jin har har naam chitere raam those who have enshrined god's name chitere means to enshrine chitere karna remember all the time those who remember god's name with love all the time hum sacrifice to such people they are true saints te netr pale parwan hai meri jinddiya joh sadhu satgur dikh hai ram those eyes are blessed which study guru gurudhan sahib ji maharaj te hast punit pavitr hai meri jinddiya joh har jas har har lik hai ram those hands are blessed which write the praises of god which means they do what god tells them to do those hands are amazing this jan ke paag nit puji hai meri jinddiya joh marag taram chalai se ram i'm here to worship the feet of such saints who walk on god's path they are amazing people in their company i can be liberated saas sangha ji very short sakhi you may meditate day and night you may chant vaheguru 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 all the time but if you hate someone all your meditation is taken away taram karam sab hir leya meri jinddiya why in guru arjan dev ji's time there was a gurmukh piyara pai budu he didn't like another gurmukh piyara pai kamliya guru arjan dev ji one of us invited to pai budu's house to inaugurate brick making business and pai budu stopped pai kamliya from coming into the house because he didn't like him so saas sangha ji pai kamliya said the bachans you are kachah you are not firm on guru's words to guru the galni manda your bricks will never bake and saas sangha ji those bachan those words came true question is pai budu used to meditate all the time but how come his business was absolutely in mess he could not make bricks the reason being he humiliated insulted a gurmukh he had hate in his mind saas sangha ji nam japna means we remain in guru's will mith bol ra ji har sajjan swami mora ho sammal ta kye ji ho sammal ta kye ji o kde na bole koda may saad good best you all have a great day pya dina al-fati saan paani wahe guru ji ka khalsah wahe guru ji ki fath